आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दिवाली की पाँच रेसिपी। सबसे पहले हम Kalakand बनाएंगे। इसके लिए दूध में डाला है पनीर, अच्छी तरीके से स्टर कर लेना है जब तक पनीर सॉफ्ट ना हो जाए। इसे 10 मिनट तक पकाने के बाद इसमें डालेंगे घी, इलायची पाउडर और केसर। मिक्स कर 5 मिनट तक पकने देंगे। फिर इसमें हमने डाला है कंडेंस्ड मिल्क। अच्छी तरीके से फेंट ले और 5 मिनट तक पकाकर गैस का फ्लेम ऑफ कर दे और ठंडा होने के लिए रख दे। फिर हमने इसे एक केक टिन में ट्रांसफ़र किया है, साथ ही डाला है चॉप किए हुए पिस्ता। इसके बाद हमने इसे फ्रिज में 3 घंटे के लिए सेट होने दिया है। सेट होने के बाद इसे कट कर ले और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। Namkeen बनाने के लिए हमने लिया है मैदा, साथ ही इसमें डालेंगे नमक, अजवाइन और तेल। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हमने इसमें डाला है पानी और एक सेमी हार्ड डो तैयार कर इसे 15 से 30 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। इस तरीके से डो को रोल कर लिया है। हमने इसे काजू का शेप दिया है। आप किसी भी बॉटल के ढक्कन से इसे शेप दे सकते हो। इसके बाद हमने इसे एयर फ्राई किया है। आप डीप फ्राई कर भी इसे सर्व कर सकते हो। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। प्याज की कचौड़ी तो सभी की फेवरेट होती है। इसके लिए हमने लिया है धनिया, जीरा और सौंफ। इसे अच्छी तरीके से रोस्ट कर इसे ग्राइंड कर ले। इसके बाद पैन में डाला है तेल, हींग और प्रिपेयर किया हुआ मसाला। इसे रोस्ट करने के बाद इसमें डालेंगे अदरक, हरी मिर्च, इसे भी सौटे कर ले। फिर इसमें डाला है प्याज और भून ले। प्याज को अच्छी तरीके से पकाने के बाद इसमें डालेंगे बेसन, नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और अच्छी तरीके से भून ले। फिर इसमें डालेंगे उबले हुए आलू और 1 से 2 मिनट तक पकाने के बाद इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर और धनिया पत्ता और गैस का फ्लेम ऑफ कर दे। डो के लिए हमने लिया मैदा, अजवाइन, नमक और घी। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डाला है पानी और एक सेमी हार्ड डो तैयार कर ले और 15 मिनट के लिए रेस्ट करने दे। इस तरीके से डो में हमें फिल करना है तैयार किए हुए मिक्सचर। इसे अच्छी तरीके से क्लोज़ कर लेंगे और एक्स्ट्रा डो को निकाल ले। इसके बाद हमने इसे डीप फ्राई किया है गरम तेल में। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। हमने इसे सर्व किया है इमली की चटनी और धनिया चटनी के साथ। इसके बाद हमने बनाया है आलू रोल समोसा। इसके लिए लिया है मैदा, नमक, अजवाइन और तेल। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे पानी। एक सेमी हार्ड डो तैयार कर 30 मिनट के लिए रेस्ट होने दे। मिक्सचर के लिए लिया है आलू, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, हल्दी, नमक, गरम मसाला, कसूरी मेथी, हरी मिर्च, धनिया पत्ता और कॉर्नफ्लोर। इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। डो को इस तरीके से रोल कर लिया है। एक कटोरी डालकर इस तरीके से मिक्सचर को स्प्रेड कर लेना है। फिर पिज़्ज़ा कटर की सहायता से कट कर ले। बीच में हमने लगाया है थोड़ा सा पानी और रोल कर लिया है। फिर हमने इसे फ्राई किया है गरम तेल में। फ्लेम को मीडियम से लो रखना है। इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर निकाल कर सर्व करेंगे। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। हमने इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है।
Rasgulla तो हम सभी की फेवरेट होती है। आज हम इसकी रेसिपी देखेंगे। इसके लिए हमने लिया है दूध, एक उबाल आने देंगे, पाँच मिनट के लिए ठंडा होने दें। फिर हमने इसमें डाला है सिरका। जब दूध अच्छी तरीके से फट जाए तो इसे स्ट्रेन कर लेना है। इसमें डाला है ठंडा पानी और एक्स्ट्रा वाटर को स्क्वीज़ कर तीस मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। फिर छेना को एक प्लेट में निकाल कर अपनी हथेली की सहायता से इस तरीके से मैश कर लेना है। फिर हमने डो लेकर छोटे-छोटे बॉल्स तैयार कर लिया है। चाशनी के लिए हमने लिया है चीनी और पानी। फिर इसमें डालेंगे इलायची पाउडर, ढककर एक उबाल आने दे। फिर इसमें छेना बॉल्स डालेंगे और ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए पका लेना है। ध्यान रखिए कि फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है। Rasgulla बिल्कुल तैयार हो गया है, इसे ठंडा कर सर्व करें। तो आप भी इस दिवाली इन पांच रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हैप्पी दिवाली।